नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपको स्वागत करता हूं pro guide CS चैनल में। तो हम लोग देख रहे हैं कंप्यूटर फंडामेंटल कोर्स। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसमें हम लोगों ने जो कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस क्या क्या होते हैं ये हम लोगों ने देख लिया। कंप्यूटर की जनरेशन क्या उन कौन सी होती है और कंप्यूटर की जो थोड़ा बहुत बेसिक था हम लोगों ने देखा था। और आज हम लोग देखने वाले हैं जो सबसे ज़्यादा लोग सोचते हैं कि क्या क्या होता है प्राइमरी मेमोरी, Secondary memory. तो जो कंप्यूटर होता है उसमें मेनली दो तरह की मेमोरी होती है, प्राइमरी और Secondary मेमोरी। तो हम लोग इनके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे और समझेंगे कि प्राइमरी मेमोरी में क्या फंक्शनलिटी होती है और Secondary मेमोरी में क्या होती है। ठीक, तो यहाँ पे हमने लिखा है कि कंप्यूटर जो है उसके अंदर लगभग मतलब लगभग नहीं मेनली दो मेमोरी होती है, प्राइमरी मेमोरी और Secondary मेमोरी। ठीक, तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं। तो जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो क्या होती है, मेन मेमोरी होती है। यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट ये है, कंप्यूटर की मेन मेमोरी होती है जो प्रेजेंट होती है मदरबोर्ड में। ठीक, मेनली ये यहीं पे होता है क्योंकि जो अपन हम लोग यूज करते हैं रैम, रोम, ये सब क्या है, ये प्राइमरी मेमोरी के टाइप ही हैं। तो ये क्या होती है, ये मेन मदरबोर्ड में हम लगाते हैं इसको। इसके लिए हम लोग कोई केबल नहीं लगाते हैं, ये पहले से ही है, या तो मदरबोर्ड में हम लोग अलग से लगाते हैं या फिर हम लोग मेनली जो होता है मदरबोर्ड में ही लगाया जाता है इसको। अलग से हम लोग मतलब पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड लगा के हम लोग ऐसे यूज नहीं करते हैं। ठीक, तो प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, वो मेन मदरबोर्ड में प्रेजेंट होती है और इसका ये इरेजेबल होती है, मतलब जब तक कंप्यूटर चलेगा तब तक ये ऑन रहेगी, मतलब यूज होगी, और इसके बाद क्या होगी, ये मिट जाएगी। तो ये होता है ऐसा इसका जो फंक्शनलिटी होती है। तो अभी हम लोग थोड़ा आगे पढ़ेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो कितने तरह की होती है, दो तरह की होती है। पहला होता है रैम और दूसरा होता है रोम। रैम रैम मतलब क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रोम मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। ठीक, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा थोड़ा हम लोग पढ़ लेते हैं। तो पहला जो हमने बताया रैम, तो रैम क्या होती है, रैम दो तरह की होती है, एक होती है डायनेमिक और एक होती है स्टैटिक। तो रैम क्या होती है, जब तक हम लोग सिस्टम या कंप्यूटर यूज़ करेंगे तब तक वो यूज होगी। अगर हम लोगों के पास चार जी बी रैम है तो हम लोगों ने अगर मान लीजिए दो जी बी का तो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाता है। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद हम लोग बाकी चीज़ें जो है तो उसको इंस्टॉल करते हैं, धीरे धीरे क्या होता है वो भरता है। तो वो कहाँ जाता है, वो हमारे पहले जो Secondary मेमोरी वहाँ जाता है। Secondary मेमोरी के बाद जो है वो कहाँ आता है, जब हम लोग कोई ऐप ओपन करते हैं, जैसे कि आप मोबाइल चलाते होंगे, मोबाइल में क्या करते हैं हम लोग, एग्जाम्पल के लिए हमने WhatsApp ओपन करा तो WhatsApp कितने एम बी का है, एग्जाम्पल के लिए वो बीस एम बी का है और ट्वेंटी फाइव एम बी का। तो वो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव एम बी कहाँ से यूज होगी, रैम से यूज होने वाली है। ठीक, तो जो डायनेमिक रैम है वो क्या होती है, ये हम लोग अलग से लगाते हैं। स्टैटिक रैम जो है वो पहले से हमारा जो सिस्टम या कहें तो कंप्यूटर है उसमें जो है तो ये पहले से ही लगी होती है, और ये जो है हम लोग इसको अलग से लगाते हैं। इसको हम लोग डायनेमिक क्या कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं, निकाल के दूसरी लगा सकते हैं। स्टैटिक जो है वो फिक्स होती है, उसको हम लोग निकाल के दोबारा लगाते नहीं है। इसके अगर निकाल के लगाएंगे तो हमारा जो सिस्टम है या मदरबोर्ड है उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी। डायनेमिक रैम क्या होती है, जो हम लोग अलग से निकाल के लगाते हैं। तो दोनों का काम लगभग सेम ही होता है। इसमें मतलब दोनों जब तक सिस्टम चालू रहेंगे तब तक काम करेगी और उसके बाद जो भी उसके अंदर सेव है वो पूरा डिलीट हो जाएगा, ऑटोमेटिक उससे रैम से हट जाएगा। ठीक, अगर चार जी बी की रैम है उसमें हम लोगों ने केवल बीस मतलब बीस एम बी केवल एक यू पी एक ए पी यूज़ करा है तो केवल वो बीस एम बी रैम यूज होगी, उसके अलावा बाकी जो रैम है वो फ्री होती है। हालाँकि हमारे पास क्या होता है, मान लो मान लीजिए एक ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़ टेन डाला, विंडोज़ टेन जो है वो मिनिमम दो जी बी लेता है। तो अगर आपके पास रैम जो है वो कितने आ, कहा जाए तो चार जी बी की रैम है, तो चार जी बी में तो दो जी बी जो है पहले से ही यूज होती है, दो जी बी यूज हो रही है किसमें, ऑपरेटिंग सिस्टम में। फिर उसके बाद क्या होता है कि जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे कोई वीडियो एडिटर या फिर आ, कहा जाए तो वी एल सी प्लेयर या कुछ भी, तो वी एल सी प्लेयर मान लीजिए आपका फोर्टी एम बी का है, ठीक, तो फोर्टी एम बी क्या होगा, यहाँ से रैम में यूज हो जाएगा। तो क्या हो जाएगी, आप जब ऐप ओपन करेंगे तभी आपका ये जो रैम है ये यूज होगा। अगर आप कोई सॉफ्टवेयर या ऐप ओपन नहीं करते हैं तो क्या होगा कि जो आपकी रैम है वो यूज नहीं होने वाली है, वो फ्री रहेगी। अगर आप कोई सॉफ्टवेयर या ऐप वो ओपन करते हैं तो क्या होता है, वो रैम में यू वो जो Secondary मेमोरी है वहाँ से क्या आ जाता है, रैम में आ जाता है, फिर रैम जो है भरने लग जाता है। तो अगर आपके पास एक भी ऐप नहीं है तो आपका जो दो जी बी केवल यूज होने वाला है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहा है, बाकी फ्री रहता है। ठीक, तो आपको अगर ज़्यादा रैम चाहिए तो ज़्यादा रैम का मतलब यही है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम अगर ज़्यादा ले रहा है, अगर कहा जाए तो विंडोज़ इलेवन भी आ रहा है, हो सकता है वो अगर पाँच जी बी या छः जी बी रैम पे चलता हो तो पाँच से छः जी बी रैम तो पहले यूज करेगा। तो अगर आप उसको डालेंगे अपने सिस्टम में तो जब आप सिस्टम रन करेंगे तो क्या होगा कि जो आपकी जो Secondary मेमोरी वो तो वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क आपने लगा के रखा, वहाँ से जैसे ही आप ओपन करेंगे विंडोज़ टेन या इलेवन जो आपका डाला हुआ है उसको ओपन करेंगे तो आपको क्या चाहिए होगा, चार जी बी रैम चाहिए होगा या तो पाँच जी बी रैम। अब आपके पास पहले से ही चार जी बी बस रैम है, आपके पास पाँच जी बी है नहीं, तो वो क्या होगा, लोड लेने में प्रॉब्लम करेगा, हैंग करेगा, क्योंकि आपके पास जो रैम है उसमें जगह नहीं है। तो जब भी कोई भी आप सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं, यूज करते हैं, तो क्या होती है, वो रैम में यूज होती है। और अगर आपने कोई ऐप, कितने भी आप 200-300 ऐप अगर इंस्टॉल करके रखें तो एक भी रैम यूज नहीं होने वाला है जब तक आप उसको ओपन नहीं करेंगे, या फिर वो बैकग्राउंड में रन करता नहीं रहेगा। ठीक, तो ये क्या होता है कि रैम इस तरीके से यूज होती है हमारे सिस्टम में। तो रैम क्या होती है, जब हम लोग सिस्टम ऑन होता है तभी यूज होता है, बाकी उसके अलावा उसके अंदर कुछ भी नहीं रहता, वो ऑटोमेटिक पूरा हट जाता है। तो ठीक है, समझ में आया होगा कि रैम जो है केवल ये क्या करता है, जब यूज होता है हमारा कंप्यूटर चलता है तभी यूज होता है, उसके अलावा इसकी स्टोरेज भरती नहीं है। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आता है रोम। तो रैम हम लोगों ने समझ लिया, रोम बढ़ते हैं। तो रैम और रोम क्या है, प्राइमरी मेमोरी है। तो ये रोम जो है वो दूसरा पार्ट है। तो रोम क्या होता है, ये रीड ओनली मेमोरी है। इसका क्या होता है, केवल रीड के लिए यूज होती है। जब आपका कंप्यूटर या ये मदरबोर्ड बनाया जाता है तो उसमें ये पहले से ही लगा दिया जाता है, जैसे ये लगी हुई है। तो इस तरीके से आप देखेंगे मदरबोर्ड में बहुत छोटे छोटे भी लगे होते हैं, बड़े बड़े भी लगे होते हैं। तो ये ये भी एक छोटी छोटी मेमोरी होती है, ये पी रोम, ई पी रोम, ये सारी जो रैम होती है वो यूज होती है। तो इसमें क्या होता है कि एक बार आपके जो सिस्टम या कंप्यूटर उसमें डाल दिया जाता है कि ये काम होना चाहिए, उसके अलावा फिर वो आप उसको डिलीट नहीं कर सकते, आ, उसको वापस से आप फंक्शनलिटी उसको चेंज नहीं कर सकते, उसके अंदर जितना डाल दिया गया है वो आप कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं, पर वो जो कंपनियाँ होती हैं वही कर सकती हैं, उनके जो सिस्टम होते हैं उनके द्वारा ही कर सकते हैं। जो ई पी रोम है, इरेजेबल हो गया, इलेक्ट्रिकली इरेजेबल हो गया, ये सब क्या है, ये इसी के हैं, पर ये आप नहीं यूज़ कर सकते। इसको एक ही बार बना दिया जाता है। जैसे आप मदरबोर्ड ऑन करते हैं, अगर कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं लगा है तो उसमें क्या होता है, ब्लैक स्क्रीन खुलती है। तो ब्लैक स्क्रीन कहाँ से खुलती है, ये इसकी वजह से खुलती है, जो हमारे पास रोम लगा हुआ है। तो रोम जो होता है बहुत कम होता है, इसकी जो स्टोरेज होती है बहुत कम होती है, क्योंकि इसको हम लोग केवल स्पेसिफिक एक काम के लिए, जैसे एग्जांपल के लिए हमने इसको बनाया है बूट के लिए, केवल ये क्या करेगा, सिस्टम को जो है ऑन करेगा, बूट करने काम करेगा। और ये वाला जो है ये चेक करेगा कि जो सिस्टम के अंदर जो हमारी हार्ड डिस्क कितने जीबी है, रैम कितने जीबी है, ये ऑटोमेटिक चेक करे। तो ये क्या करेगा, केवल रीड ओनली मेमोरी है, तो इसको केवल एक काम के लिए होता है, कुछ भी एक फंक्शनैलिटी आप डिफाइन कर देंगे तो ये क्या करेगा, बस वही काम करेगा, उसके अलावा कोई काम नहीं करेगा। जैसे instruction store in this memory only for read can not be modified, यहाँ पे लिखा हुआ है। आप ऐसे पढ़ पढ़ के आप देख लीजिएगा, ये हमने आपको जो इसके अंदर लिखा है वही बताया है, तो समझ में आया होगा कि रोम क्या होती है। रैम जो होती है तो ये केवल हम लोग एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों तरीके से होती है। ये क्या होती है, ऑटोमेटिक इरेज होती है। ऑटोमेटिक इरेज होती है जब सिस्टम बंद हो जाता है। जैसे सिस्टम चालू होगा तो ये वापस से स्टार्ट हो जाएगी और इसके अंदर डाटा स्टोर होने लग जाएगा। पर ये जो है हमारा जो रोम है वो क्या होता है, एक बार हम लोगों ने कुछ भी डाटा जो है उसमें स्टोर करा दिया है, अब वो उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते, उसको मॉडिफाई नहीं कर सकते। रैम में क्या हो रहा है कि जब हम लोग ऐप ओपन कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक उसके अंदर दो जी बी से पाँच जी बी, छः जी बी जितने जी बी हो सकता है वो यूज करता रहता है, ऑटोमेटिक स्टोर होता है। और जैसे हम लोगों ने ऐप क्लोज करा तो वो रैम से हटता जाता है। तो ये क्या होता है कि ऑटोमेटिक होता रहता है। तो रैम जो होती है इसके अंदर ऑटोमेटिक चेंजेस होते रहते हैं जो भी हमारा सिस्टम उसके हिसाब से। पर जो रीड ओनली मेमोरी है, रोम होता है, उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक बार डिफाइन कर देते हैं जो भी चीज़ें हमें काम कराना है कंप्यूटर से, उसके बाद उसको हम लोग इरेज नहीं कर सकते, उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते, उसकी जो भी फंक्शनैलिटी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है Secondary memory. Secondary memory सबसे ज़्यादा यूज होने वाली है। वैसे रैम तो हमेशा सिस्टम यूज होता है, उसके बगैर काम नहीं होगा, पर Secondary मेमोरी ज़्यादा स्टोरेज वाली होती है। देखिए यहाँ पे, जैसे यहाँ पे एक हार्ड डिस्क मैंने दिया है, ये पाँच सौ जी बी का हार्ड डिस्क है, यहाँ पे ये पाँच सौ जी बी की एस एस डी है। तो रैम हो गई, जो रैम है वो तो अपने प्राइमरी में हो गई। Secondary मेमोरी क्या होती है, इसको हम लोग जब चाहें इसको इरेज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, कुछ भी कॉपी कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं। तो जो Secondary मेमोरी है इसका बेनिफिट यही है कि आप जो भी चाहें वहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे वहाँ पे चार जी बी रैम था तो आप पूरा चार जी बी, जब चार G B software app use करेंगे तभी यूज होगा। पर यहाँ पे क्या होता है, आप चाहें तो जितनी फ़ोटो, वीडियो और मूवी डाल डाल के आप क्या कर सकते हैं, इसको कॉपी कर सकते हैं। और रैम जो होती है, आप कोई भी डाटा स्टोर करके लेकर जा नहीं सकते थे। जो हमारा जो प्राइमरी मेमोरी है, ये जो प्राइमरी मेमोरी, इस मेमोरी में आप कोई भी डाटा स्टोर करके कहीं भी ले जाके यूज नहीं कर सकते।
एक बार आपने डाल दिया, आप दूसरे सिस्टम में लेके जाएँगे तो वहाँ से वो जीरो से चालू होगी, क्योंकि वो क्या होती है, इरेज हो जाती है। प्राइमरी मेमोरी ऑटोमेटिक उसका जो डाटा है वो इरेज हो जाता है। पर जो हमारी Secondary मेमोरी होती है उसका जो डाटा होता है, एक बार आपने अगर कुछ भी फाइल या वीडियो कॉपी कर दिया है वो कभी नहीं हटेगा जब तक आप उसको फॉर्मेट नहीं करते हैं, या फिर मेमोरी कार्ड आपकी जो हार्ड डिस्क या एसएसडी है वो क्या है, ख़राब नहीं हो जाती है। उसके बगैर आप जब भी चाहें कहीं भी ले जाके आप यूज़ कर सकते हैं लगा के, और जो भी उसके अंदर सिस्टम में डला हुआ है आप आराम से उसको यूज़ कर सकते हैं। तो जो ये बेनिफिट होते हैं यहाँ पे थोड़ी थोड़ी ऐसी लिखी गई है, प्रोसेसिंग इज लार्ज होती है। और एक चीज़ और समझना पड़ेगा आपको कि जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो बहुत तेज़ होती है और जो Secondary मेमोरी होती है वो स्लो होती है। ठीक, इसकी जो जो प्राइमरी मेमोरी होती है उसकी जो स्पीड होती है one G B P S, two G B P S के आसपास होती है, पर जो हमारी Secondary मेमोरी है उसकी जो स्पीड होती है वो स्लो होती है। और एक चीज़ और भी होती है जो आप प्राइमरी मेमोरी जैसे मैं बता रहा हूँ one G B P S, two G B P S की होती है, आ, ये डिपेंड करता है कि जो रैम है उसकी वैरायटी होती है, D D R two, D D R three, D D R four, ये सब होता है। तो ये प्राइमरी मेमोरी के अंदर ऐसा वो होता है, रोम रैम जो होता है उसके अंदर ऐसी ऐसी फंक्शनैलिटी होती है, आ, मतलब जनरेशन के हिसाब से डी डी आर फोर है तो और तेज़ होगी, डी डी आर थ्री है तो स्लो होगी, डी डी आर टू होगी तो और स्लो होगी। तो ये रैम के वर्जन होते हैं, तो वर्जन के हिसाब से फ़र्क पड़ता है। और इसके बाद जो ये हमारी हार्ड डिस्क है उसके अंदर भी फ़र्क पड़ता है कि उसके अंदर जो डी वी डी है वो कितने राइटर जो है डला हुआ है। फिर उसके बाद एस एस डी होती है, एम डॉट टू होती है और बेसिक हार्ड डिस्क होती है, बेसिक एस एस डी होती है। तो सब में कितना कितना फ़र्क पड़ता है। ये एन वी एम ई वाली स्टोरेज है, कुछ होती हैं जैसे बेसिक होती हैं, भाई याद नहीं आ रहा मुझे, तो ऐसी बहुत सारी एस एस डी की वैरायटी होती हैं। तो अभी जो सबसे ज़्यादा ये एन वी एम ई वाली जो होती है सबसे तेज़ मानी गई हार्ड डिस्क, तो ए सॉरी एस एस डी, तो ये यूज होती है। तो अगर आप पुरानी वर्जन वाली यूज करेंगे तो स्लो हो गई। तो ये सब फ़र्क पड़ता है। ये वाली तेज़ इसलिए होती है क्योंकि मेन मदरबोर्ड में यूज होती है, देखिए यहाँ पे। पर जो हम लोग एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या एस एस डी लेते हैं वो क्या होती है, मदरबोर्ड में यूज नहीं होती, डायरेक्ट अटैच नहीं होती, हम लोग एक केबल के थ्रू अटैच करते हैं, इसलिए वो स्लो होती है। तो ये हो गया। फिर Secondary मेमोरी के और एग्जांपल ले सकते हैं आप, पेन ड्राइव यूज करते हैं उसको भी आप लगा के यूज करते हैं और निकाल के कहीं और ले जा सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव एक्सेट्रा, ये सब क्या है, Secondary मेमोरी है। तो समझ में आया होगा प्राइमरी मेमोरी क्या है, Secondary मेमोरी क्या है। प्राइमरी मेमोरी जो होती है उसको हम लोगों ने दो पार्ट में बोला है, रैम और रोम। जो Secondary मेमोरी होती है वो क्या होती है, मेन मेमोरी होती है, वो Secondary मेमोरी है, क्योंकि उसको अगर आप इसको नहीं लगाते हैं तो भी काम चल जाएगा। ये अगर दस जी बी का भी होगा तो भी काम चल जाएगा, पर अगर आपका जो रैम है अगर वो कम है तो आपका सिस्टम जो है वो स्लो हो सकता है। ठीक, तो ये सब इसके काम होते हैं जो स्टोरेज के लिए और ना स्टोरेज करने के लिए भी होती है। तो ये समझ में आया होगा आपको। अगर कोई क्वेश्चन है, सवाल है, आप हमें कमेंट करके या हमारे WhatsApp नंबर, Telegram नंबर यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें और ये हमारा नंबर है, इसमें आप पूछ सकते हैं कोई भी क्वेश्चन हो तो। ठीक है, धन्यवाद।